Hello everyone, welcome back to my channel math skills with Naziya. देखिए आज हम लोग करने जा रहे हैं माध्य, माध्यिका, बहुलक और परिसर। इसे माध्य को इंग्लिश में कहते हैं मीन, माध्यिका को इंग्लिश में कहते हैं मीडियन और बहुलक को कहते हैं मोड, परिसर को कहते हैं रेंज। ठीक है, अगर किसी को इंग्लिश में समझना है तो यहाँ पर लिखा है, देख लीजिए। तो चलिए आज हम लोग यही सीखने वाले हैं कि माध्यिका किसे कहते हैं, माध्य किसे कहते हैं, बहुलक और परिसर किसे कहते हैं और इसे हम निकालते कैसे हैं। तो चलिए सबसे पहले हम आज हम निकालते हैं माध्य। तो यहाँ पर हमने लिखा है माध्य। माध्य के लिए हमने एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया है, कुछ नंबर्स लिए हैं। ठीक है, तो माध्य निकालने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है, उस फॉर्मूले को यहाँ पर लिखते हैं हम। देखिए फॉर्मूला क्या होता है, पदों का योग, पदों का योग अपॉन में पदों की संख्या। ठीक है, पदों का योग अपॉन में पदों की संख्या, ये फॉर्मूला माध्य निकालने के लिए लगाया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर पदों का योग लिखा है, पद मतलब ये जो संख्याएं हैं इसे कहा गया है पद। ठीक है, पदों का योग कहा गया है, इसका मतलब हम सेकंड लाइन में क्या करेंगे, पदों के योग की जगह इन संख्याओं को प्लस कर देंगे। तो यहाँ पर हुआ two plus six plus three plus one plus eight plus five plus three. ठीक है, अपॉन में हमें क्या लिखना है, पदों की संख्या। तो देखिए यहाँ पर पदों की संख्या हमें कितनी दे रखी है वो गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात। ठीक है, टोटल कितने पद हैं हमारे पास, सात। यहाँ पर लिख दिया हमने सात। नेक्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, इन सभी को जोड़ देंगे। तो चलिए जोड़ दीजिए, यहाँ पर आंसर कितना आएगा, इन सभी को जोड़ने पे हमारा आंसर आएगा अट्ठाईस। ठीक है, आप जोड़कर देख लीजिए, यहाँ पर क्या आएगा अट्ठाईस। अपॉन में लिखेंगे हम लोग सेवन। चलिए अब इसे काट दीजिए क्योंकि एक दूसरे से कट रहा है, काट कर इसे इजी बनाएंगे हम लोग। यहाँ पर किया सेवन वन जा सेवन और सात चौक अट्ठाईस। ठीक है, सात एकम सात, सात चौक अट्ठाईस, इसलिए हमारा माध्य निकल कर कितना आ गया, चार। ये हुआ हमारा माध्य का आंसर। ठीक है, I hope कि आपको समझ में आया होगा कि माध्य किसे कहते हैं और माध्य कैसे निकालते हैं। ठीक है, अब हम निकालेंगे, हमने मीन निकाल चुके हैं, माध्य निकाल चुके हैं, अब हम निकालेंगे माध्यिका मीडियन। ठीक है, तो नेक्स्ट यहाँ पर देखिए माध्यिका, माध्यिका को कैसे निकालते हैं। माध्यिका को निकालने के लिए एक छोटी सी इजी ट्रिक है, सबसे पहले उसे समझिए कि यहाँ पर अगर कोई हमें नंबर्स दे रखे हैं और कहा गया है कि इसकी माध्यिका निकालिए, मीडियन निकालिए, तो उसको कैसे निकालेंगे। देखिए सबसे पहले एक इधर का नंबर छोड़ दीजिए और यहाँ पर नहीं, सबसे पहले इसको यहाँ पर हम बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में जमाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसे या तो बढ़ते क्रम में जमा दीजिए या घटते क्रम में, वो आपकी चॉइस है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इसे बढ़ते क्रम में जमाएंगे। तो बढ़ते क्रम में जमाना I hope कि सभी को आता होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर बढ़ते क्रम में जमाने के लिए हम सबसे छोटी संख्या लिखेंगे। सबसे छोटी क्या है, वन, फिर उसके बाद टू, उससे बड़ी है, फिर उससे बड़ी क्या है, थ्री, उसे लिख दिया। फिर उससे बड़ी यहाँ पर कौन सी है, फाइव, उसे लिख दिया। फिर उससे बड़ी है यहाँ पर सिक्स, उसे लिख दिया। फिर उससे बड़ी है एट और उससे बड़ी है टेन, इसे लिख दिया हमने बढ़ते क्रम में। ठीक है, किस में लिखा हमने इसे, बढ़ते क्रम में। अब बढ़ते क्रम में लिखने के बाद माध्यिका इस तरीके से निकाली जाती है कि यहाँ पर सबसे पहले इधर का एक नंबर छोड़ दीजिए, फिर इधर का एक नंबर छोड़ दीजिए, ठीक है, फिर इधर का एक और नंबर छोड़ दीजिए, इधर का भी एक और नंबर छोड़ दीजिए, फिर इधर का एक और नंबर छोड़ दीजिए, इधर का भी एक और नंबर छोड़ दीजिए। अब बचा हुआ नंबर हमारे पास कौन सा बचा, बीच वाला फाइव, जो बिल्कुल बीचों बीच है। ठीक है, इस तरह हमारे पास जो फाइव बचा वही हमारी माध्यिका होगी। ठीक है, वही हमारी क्या होगी, माध्यिका, और इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, लेकिन कुछ क्वेश्चंस में ऐसा होता है कि यहाँ पर बीच में एक नंबर नहीं बचता है, ज़्यादा नंबर बचते हैं। उसमें हम क्या करेंगे, माध्यिका कैसे निकालेंगे। ठीक है, तो उसका निकालने का तरीका दूसरा है, अब उसे देख लीजिए। इसके लिए हम लोग एक और एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए, हमने इसके लिए एक और एग्जाम्पल लिया, यहाँ पर नंबर लिए three seven five four eight nine. अब इसे भी हम वैसे ही करेंगे। सबसे पहले तो हम इसे बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में जमाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसे बढ़ते हुए क्रम में जमा लेते हैं। चलिए, तो यहाँ पर सबसे पहले हमने कि सबसे छोटी संख्या लिखेंगे, कौन सी है सबसे छोटी, थ्री। ठीक है, उसके बाद फोर, फिर फाइव, फिर सेवन, फिर एट, फिर नाइन। ये हो गया हमारा बढ़ता क्रम। ठीक है, इसे हमने बढ़ते क्रम में लिख लिया। उसके बाद अब इसे हम क्या करेंगे, माध्यिका निकालने के लिए जैसे हमने पहले किया था, एक नंबर इधर का छोड़िए, एक नंबर इधर का छोड़िए, फिर इसको बढ़ा दीजिए, एक और नंबर छोड़ दीजिए, इसको भी बढ़ा दीजिए, एक और नंबर छोड़ दिया। अब बचे हमारे पास बीच में कितने नंबर, दो नंबर। अगर हम इधर से बढ़ा देते हैं, इधर से भी बढ़ा देते हैं, तो हमारे पास कोई नंबर नहीं बचेगा। इसलिए मीडियन हमारा जो बीच में बच रहा है वो कितना बच रहा है, फाइव और सेवन। तो हम हम इसको इस तरह निकालेंगे कि दोनों संख्याओं का योग, इसको कैसे करेंगे, दोनों संख्याओं का योग अपॉन में टू। हमारे पास कितनी संख्या है यहाँ पर, टू, तो इसलिए अपॉन में क्या लिख देंगे, टू। चलिए दोनों संख्याओं का योग करिए, जो हमारे पास बची हुई संख्या है वो कौन सी है, फाइव प्लस सेवन। उन दोनों का योग करा मतलब उन दोनों को प्लस करा, अपॉन में क्या लिखा, टू। चलिए फाइव और सेवन को जोड़ दीजिए, कितना होगा, बारह। अपॉन में क्या लिखा हमने, टू। अब देखिए टू और जो ट्वेल्व है उसके हम लोग काट देंगे क्योंकि वो कट रहा है। दो एकम दो, दो छंग बारह, इसलिए हमारी माध्यिका निकल कर कितनी आ गई, छः।
आया आप सभी को समझ में कि अगर माध्यिका में ऐसे नंबर हैं कि बीच में एक नंबर बच रहा है तो डायरेक्ट हम लोग माध्यिका निकाल सकते हैं, जैसे हमने पहले वाले क्वेश्चन में निकाला। और अगर बीच में एक नंबर नहीं बच रहा है, ज़्यादा नंबर बच रहे हैं, तो उसको इस फॉर्मूले से निकाल लीजिए। ठीक है, I hope कि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा होगा, और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पर बहुलक। अब बहुलक को कैसे निकालते हैं और बहुलक को क्या कहते हैं। देखिए बहुलक को इंग्लिश में कहते हैं मोड, ठीक है, और उसे हम लोग देखिए इसकी डेफिनेशन क्या है, बहुत बार आया हुआ नंबर को हम लोग बहुलक कहते हैं। ठीक है, जो कि बहुत बार आया हुआ नंबर होता है उसे हम क्या कहते हैं, बहुलक। इसलिए हमें यहाँ पर नंबर दे रखा है one three five three two eight three seven. देखिए अब इसमें कोई एक ऐसा नंबर है जो बहुत ज़्यादा बार आया हुआ है, ठीक है, एक से ज़्यादा बार आया हुआ है, उसे हम लोग कहेंगे बहुलक मोड। अब यहाँ पर ज़्यादा बार क्या आया हुआ है, ये है थ्री, ये थ्री, ये थ्री, ठीक है। यहाँ पर तीन कितनी बार आया है, तीन बार आया है, मतलब वो सबसे ज़्यादा बार आया हुआ है, तो इसलिए हमारा बहुलक क्या होगा, थ्री। ठीक है, मोड क्या होगा हमारा, थ्री। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर हम लोग करते हैं परिसर, फैलाव। परिसर को इंग्लिश में क्या कहते हैं, रेंज। ठीक है, परिसर को इंग्लिश में क्या कहेंगे, रेंज, और उसको हिंदी में कहेंगे फैलाव। हम कहते हैं इस चीज़ की रेंज इतनी है, इसका फैलाव इतना है, ठीक है, उसे ही हम परिसर कहेंगे। परिसर के लिए हमें एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया यहाँ पर, दस आठ दो नौ चार पंद्रह। ठीक है, इस तरह की हमारे पास संख्या है और परिसर को निकालने के लिए एक छोटा सा फॉर्मूला है जिसे याद कर लीजिए, सबसे बड़ी संख्या माइनस सबसे छोटी संख्या। ठीक है, इन संख्याओं में देखिए कि सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर सबसे पहले इन संख्याओं में देखते हैं कि सबसे बड़ी संख्या कौन सी है। तो यहाँ पर सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, पंद्रह। ठीक है, सबसे बड़ी संख्या कौन सी दिख रही है हमें, पंद्रह। तो इसकी जगह पे हम लोग लिख देंगे पंद्रह। ठीक है, माइनस, अब सबसे छोटी संख्या हमें कौन सी दिख रही है यहाँ पर, देखिए टू। तो हम लोग यहाँ पर क्या लिख देंगे, सबसे छोटी संख्या की जगह टू। चलिए कर दीजिए माइनस, पंद्रह में से टू को माइनस किया, कितना बचा, तेरह। और यही हुआ हमारा परिसर। ठीक है, ये हुआ इसका आंसर। I hope कि आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी, और अगर वीडियो पसंद आई हो और आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस।